Welcome to recipe of the week. आज मैं आपके साथ मल्टीग्रेन मेथी का thepla की रेसिपी लेके आई हूँ। मेथी का thepla तो हम बनाते ही हैं, लेकिन आज मैं एक हेल्दी तरीके से बनाने वाली हूँ, जिसमें मैंने बिल्कुल भी गेहूँ का आटे का यूज़ नहीं किया है और मल्टीग्रेन आटा बन मैंने यूज़ किया है। तो इसके लिए मैंने मल्टीग्रेन आटा भी घर पे ही पिसवाया है और मल्टीग्रेन आटा घर पे कैसे बनाते हैं इसकी रेसिपी मैंने पहले आपके साथ शेयर की हुई है, तो आप मेरी चैनल में देख सकते हो। तो ये मैंने छोटी कटोरी से नाप के दो कटोरी मल्टीग्रेन आटा लिया है और ये एक कटोरी जितना मैंने बाजरे का आटा लिया है। आप बाजरे के आटे के बजाय आप गेहूँ का आटा भी ले सकते हो। तो ये मैंने बाइंडिंग के लिए बाजरे का आटा लिया है। वैसे मल्टीग्रेन आटे में बाजरा का भी मैंने यूज़ किया है, लेकिन थोड़ा ज़्यादा बाजरे का आटा डालेंगे तो बढ़िया बनेंगे। और 100 ग्राम जितनी मेथी की भाजी मैंने साफ़ करके अच्छे से धो के नितार दी है, तो इसका हम यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले हम इसका आटा तैयार कर लेंगे। तो ये सबसे पहले मैंने मेथी की भाजी एक परात में ले ली है और इसमें हम सारे मसाले कर देंगे। तो ये मैंने चार टेबलस्पून जितना दही लिया है। ये जो मेथी का thepla है वो खट्टा मीठा रहता है, तो मैंने चार टेबलस्पून दही लिया है, एक टेबलस्पून अदरक हरी मिर्च की पेस्ट ली है, वन फोर टीस्पून हींग डाली है, स्वाद अनुसार मैंने नमक डाला है, आधी टीस्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, आधी टीस्पून अजवाइन और दो टीस्पून मैंने तिल डाले हैं। थोड़ा सा मैंने लहसुन का पेस्ट डाला है जिससे फ्लेवर अच्छा आएगा। और ये मैंने तीन टेबलस्पून जितना गुड़ डाला है। अगर आप लहसुन ना खाते हो तो इसे स्किप भी कर सकते हो। दो टेबलस्पून जितना मैंने इसमें मोयन के लिए तेल डाला है। अभी हम सारी चीज़ें मेथी की भाजी के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे, जिससे मेथी की भाजी में से जो पानी है वो निकल जाएगा और इसमें ही हम आटा तैयार कर लेंगे, आटा गूँथ लेंगे। तो हमें एक्स्ट्रा पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इस तरह से मैंने सब मिक्स कर लिया है। अभी आधे घंटे के लिए मैं छोड़ देती हूँ। तो आधे घंटे के बाद मेथी की भाजी में से पानी निकला है, तो अभी हम इसमें जो मैंने मल्टीग्रेन आटा और बाजरे का आटा लिया है वो डाल देंगे और अभी हम आटा गूंद के तैयार कर लेंगे। तो इस तरह से हमें आटा तैयार करना है। ज़रूरत पड़ेगी तो मैं थोड़ा और पानी डालूँगी, लेकिन हमें इसका सख्त आटा तैयार करना है। तो इस तरह से ज़रूरत पड़ेगी तो ही हम पानी डालेंगे। तो अच्छे से मैं मसल के आटा तैयार कर लेती हूँ इस तरह से।
ये मल्टीग्रेन मेथी का thepla टेस्ट में बहुत ही बढ़िया लगता है, लेकिन ये गर्मा गर्म ही अच्छा लगता है। चाय के साथ, आम का छुंदा जो होता है उसके साथ या अचार के साथ अच्छा लगता है। थोड़ा सा तेल डाल के मैंने अच्छे से चिकना कर लिया है, तो ये सख्त आटा तैयार कर दिया है। और अभी हमें इसे रखना नहीं है, तुरंत ही हमें इसे पराठे यानी कि thepla बना लेना है। तो इस तरह से मैं इसकी लोई बना लेती हूँ और मैंने तवा भी गरम करने के लिए रख दिया है। तो अभी हम इस तरह से एक प्लास्टिक ले लेंगे, इसके ऊपर मैं थोड़ा तेल डाल देती हूँ और इस तरह से स्प्रेड कर देती हूँ। और बेलन के ऊपर भी मैं इस तरह से तेल लगा देती हूँ, जिससे हमारा जो आटा है वो चिपके नहीं। और इस तरह से हम बेल लेंगे। इस तरह से हमें सूखा आटा लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि आटा भी सख्त है और हमने तेल भी लगाया है, इसलिए बेलते समय आटा ज़रा भी चिपकेगा नहीं। तो इस तरह से मैं बेल लेती हूँ और ये थोड़ा ठीक ही रहेगा, एकदम पतला नहीं बनेगा। तो इस तरह से मैंने बेल के तैयार कर लिया है। तवा अच्छे से गर्म हो चुका है तो मैं थोड़ा तेल लगा लेती हूँ और अभी जो मैंने बेल के तैयार किया है वो thepla डाल देती हूँ और बिल्कुल स्लो फ्लेम पे हमें इसे सेकना है। तो एक तरफ से सीख जाए तो हम इसे पलटा लेंगे और अच्छे से तेल डाल के दोनों तरफ से अच्छे से सेक लेंगे। आप मेरी ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो मेरी चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो ये दोनों तरफ से मैं अच्छे से सेक रही हूँ। खुशबू भी बहुत ही बढ़िया आ रही है। मैंने लहसुन की थोड़ी पेस्ट डाली है, अगर आप ना खाते हो तो इसे स्किप भी कर सकते हो। और ये मेथी का thepla टेस्ट में खट्टा मीठा ही रहता है। तो इस तरह से दोनों तरफ से अच्छे से सेक चुका है तो मैं इसे ले लेती हूँ और बाकी का thepla भी मैं इसी तरह से बना लूँगी। अभी गर्मा गर्म मल्टीग्रेन मेथी के थे, थेपले के ऊपर हम घी लगा लेंगे तो टेस्ट और बढ़ जाएगा। तो बाकी के सारे thepla भी मैं इसी तरह से बना के सर्व कर देती हूँ। तो आप मेरी ये रेसिपी एक बार बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा, अभी विंटर में मज़ा आएगा।